दोस्तों आदाब अर्ज़ है, मैं अनीस अहमद खान Hind Voice से आपसे मुखातिब हूँ। UP में योगी जी सुशासन कायम करने के लिए ज़बरदस्त बुलडोज़र युग चला रहे हैं। तमाम अपने विरोधियों को, विपक्षियों को बुलडोज़र से वो नेस्त नाबूद करते हुए चले जा रहे हैं। प्रॉपर्टीज़ तोड़ रहे हैं, सड़कें चौड़ी तो हो नहीं रही लेकिन प्रॉपर्टी तोड़ रहे हैं। प्रॉपर्टी जो है वो गिर जाती है, गिरने के बाद महीनों वहीं पड़ी रहती है, मलबा सड़कें और जाम हो जाती है उससे। योगी जी modi जी की छत्र छाया में बुलडोज़र राज वहाँ चला रहे हैं। ये बुलडोज़र राज है। एक था, कई युग है, सतयुग, द्वापर युग, ये बुलडोज़र युग आया है। तो बुलडोज़र युग योगी जी चला रहे हैं। अब इसमें किसका फ़ायदा होता है, किसका नुकसान होता है। अब उन्होंने शिक्षा पर बुलडोज़र चलाना शुरू कर दिया है। सबसे पहला बुलडोज़र उन्होंने मदरसों पे चलाया है। मदरसों के जो मंत्री हैं, इकलौते बड़े प्यारे से मंत्री हैं जो कि कहीं से चुनाव जीत कर नहीं आए, लेकिन वो मंत्री बना दिए गए। उनको मुस्लिम नाम की ज़रूरत थी तो दानिश आज़ाद साहब हैं वो। हालांकि वो bjp में शुरू से ही एक्टिव रहे हैं दानिश आज़ाद साहब, लेकिन जीते नहीं। जीतने के बाद उन्होंने जब अब मंत्री बनने के बाद उन्होंने अपने भाषण में कहा था कि हमने हमारे ऊपर योगी जी और modi जी ने अपार अपना प्रेम दर्शाया और हमें मंत्रिमंडल में लेके आए। अब उनके मुंह से ही, उनके ही श्रीमुख से सबसे बड़ा उन्होंने काम कराया है कि जो मदरसों का है वो सिलेबस ही चेंज चेंज करना चाहे तो उसके सबसे पहले उन्होंने तकरीबन तक तकरीबन पाँच हज़ार दो सौ छब्बीस जो शिक्षक हैं उनको बेदखल कर दिया। वो शिक्षक वो हैं जो धार्मिक शिक्षा देते थे मदरसों में, उनको हटा दिया गया और ये कहा कि अब इनकी कोई ज़रूरत नहीं, इसके जगह आधुनिक शिक्षा के जो ज्ञाता हैं वो लाएंगे। अब आधुनिक शिक्षा के ज्ञाता कौन है और वो आधुनिक शिक्षा किस किस्म की होगी वो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, सब जानते हैं। वो आधुनिक शिक्षा bjp समर्थक शिक्षा होगी जो बच्चों को दी जाएगी, क्योंकि उन्होंने कहा कि उस शिक्षा में उन स्वतंत्रता सेनानियों को पढ़ाया जाएगा जिनके बारे में अभी तक कोई नहीं जानता है। वो स्वतंत्रता सेनानी आप जानते हैं जिनके बारे में कोई नहीं जानता, वो है विश्व हिंदू परिषद के तो नहीं कहेंगे क्योंकि विश्व हिंदू परिषद अभी बनी हुई है, bjp के भी नहीं कहेंगे, bjp के अभी बनी हुई है। हाँ, RSS के हैं जो कि बहुत पुरानी संस्था है, उन्नीस सौ पच्चीस में उसकी स्थापना हुई थी, उसके हैं लोग। उसमें नाथूराम गोडसे का भी नाम होगा क्योंकि वो भी स्वतंत्रता सेनानी है। कई लोगों ने उनके बारे में कहा जो कि एमपी बने हुए, क्योंकि नाथूराम गोडसे भी स्वतंत्रता सेनानी थे, वो गांधी जी से बड़े थे। अब वो गांधी, नेहरू, इन सबको दबा के इन्हीं लोगों के नाम लाएंगे, गोडसे के और तमाम जो ऐसे लोग हैं उनके नाम लेके आएंगे जो कि bjp के ही हैं और bjp ही उनको बढ़ा रही कि ये स्वतंत्रता सेनानी है और इन्होंने आज़ादी के उसमें हिस्सा लिया। जबकि आपको पता है कि आज़ादी में, आज़ादी की लड़ाई में किसी ने हिस्सा नहीं लिया है तो वो है RSS, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जो शुरू से 1925 में ही बनी थी, लेकिन इसने हिस्सा नहीं लिया। इनको ये उम्मीद थी कि जब अंग्रेज़ जाएंगे तो मुसलमान यहाँ से चले जाएंगे और पूरा का पूरा राज वो हिंदुओं को सौंप के जाएंगे और हिंदुओं की पार्टी हमें तो हमें दे के जाएंगे। लेकिन अंग्रेज़ों ने भी उन्हें ठेंगा दिखा दिया और कुछ नहीं दिया। उन्होंने उन लोगों को दिया, गांधी के समर्थक नेहरू, पटेल, मौलाना आज़ाद, इनके हाथ में सत्ता दे के वो गए यहाँ से। हम बात कर रहे थे मॉडर्न उसकी, मदरसों में चल रहा है हिसाब किताब। मदरसों की जो बात हम कर रहे थे, मदरसों में ये कहा गया कि अब उनको अति आधुनिक अति आधुनिक शिक्षा दी जाएगी। वो अति आधुनिक शिक्षा क्या है? अब उन्होंने दकियानुसी जो उनके यहाँ पढ़ाई कराने वाले थे, शिक्षक थे, उनको हटा दिया गया। यानी पाँच हज़ार दो सौ छब्बीस, साढ़े पाँच हज़ार से भी ज़्यादा शिक्षकों को हटाया गया है और उसकी जगह वो मॉडर्न शिक्षा के जादूगर ला रहे हैं। वो जादूगर क्या होंगे, कैसे होंगे, वो सब, क्योंकि जगह जगह आपको जे एन यू से लेकर किसी भी जगह संस्था में देख लीजिए किन को भरा जा रहा है, वही RSS के लोगों को भरा जा रहा है। अब इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अगर होगा तो जो राष्ट्रीय मुस्लिम मंच है उनके लोगों को भरा जाएगा। मुस्लिम राष्ट्रीय मंच है वो, उसके जो समर्थक हैं वो भी इन लोगों का है, bjp वालों का है, तो उसके समर्थकों को ही भरा जाएगा। और ज्ञान क्या दिया जाएगा? वो ज्ञान दिया जाएगा जो आपको कहीं किताबों में नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ RSS के श्रीमुख से निकला हुआ वो ज्ञान होगा, जो आज़ादी के उसमें जो हिस्सेदार रहे हैं उन लोगों के। वो हिस्सेदार ना हम जानते ना आप जानते, कौन है क्या है, वो यही बताएंगे, वो किताबें बताएंगे जो पढ़ाई जाएंगी। इन्होंने कहा कि हम ऐसे लोगों के बारे में बताएंगे जिनको इतिहास भुला चुका है। इतिहास ने किसी को नहीं भुलाया है, गांधी को याद रखा है, छोटे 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 लोगों को याद रखा है उन्होंने, इतिहास ने, जिनको कोई नहीं जानता उनको याद रखा है। अभी रानी लक्ष्मीबाई की जगह किसी दूसरे को ले आए तो नहीं कह सकते, गांधी जी की जगह किसी दूसरे को ले आए तो हम नहीं कह सकते हैं, देवरस को ले आए या किसी को ले आए हम नहीं कह सकते। लेकिन ये शिक्षा का पूरा पैटर्न, मदरसों की शिक्षा का पूरा पैटर्न बदल रहा है। अभी तक इन्होंने नहीं कहा कि उसमें जो उर्दू पढ़ाई जाती है वो चूँकि विदेशी भाषा जैसा ये लोग कहते हैं उसको भी हटा दिया जाएगा, क्योंकि इन लोगों के कई लोग कहते हैं उर्दू विदेशी भाषा है, जबकि इन लोगों को नहीं पता कि उर्दू खालिस्तान एक ऐसी भाषा है जो भारत की सरजमीन से ही निकली है, मेरठ से भाषा डेवलप हुई थी और उर्दू माने तंबू होते के टेंट कहलाते हैं, तो वहाँ की भाषा है, इसको ये विदेशी भाषा कहते हैं। इस तरीके से कई कई चीज़ें इस तरीके की बताते रहते हैं, जिसको आधुनिक शिक्षा कहते हैं। और ये कहते हैं कि जो कांग्रेस आई उसने पुरातन जो शिक्षा थी उसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया। अब ये आधुनिक लाएंगे कि पुरातन लाएंगे, इसका भी उनके पास अभी तक कोई क्लासिफिकेशन नहीं है। लेकिन मदरसों का ये कायाकल्प कह रहे हैं कि हम कर देंगे। जो बाकायदा उन्होंने जो हमारे दानिश आज़ाद साहब हैं, वो आज़ाद भी हैं, दानिश भी हैं। दानिश माने होता बुद्धिजीवी और आज़ाद भी हैं। अब कैसे आज़ाद है वो आप भी जानते हैं कि चुनाव भी नहीं जीत पाए वो, और उनको मंत्री बना दिया गया। तो वो उनके श्रीमुख से जो भी बात निकलेगी वो बात निकलेगी जो योगी जी कहेंगे या RSS कहेगी। इस तरीके से पूरा का पूरा पैटर्न बदल लेंगे। पैटर्न क्या है? अब ये कहते हैं कि हमारे जो लड़के पढ़ के आएंगे मदरसे से वो IAS, IPS इस सब में जाएंगे, जबकि इनके यहाँ से ही एक आवाज़ उठती है कि जो IAS, IPS मुसलमान आते हैं वो इस्लामिक जिहाद के नाम से इन्होंने उसके बारे में कैंपेन चलाया था, जामिया वगैरह से पढ़ के आते थे स्टूडेंट, और इनको शायद नहीं पता है कि कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मदरसों से पढ़ के आते हैं और IAS, IPS बड़े बड़े जो एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब है उसमें लगी हुई है। ऐसे कई स्टूडेंट्स हैं, इनको पता नहीं है। अब ये क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, लेकिन हाँ धीरे धीरे अब मदरसों में मातृभूमि सदा वत्सले जो RSS का गान है वो भी गाया जाएगा, जनगण मन धीरे धीरे ख़त्म कर दिया जाएगा, उसकी जगह और भी जो इनके अपने भजन हैं, गाने हैं, वो शामिल कर लिए जाएंगे। अब कुछ नहीं कह सकते, लेकिन पाठ्यक्रम पूरा बदल दिया जाएगा। ये खबर है सबसे बड़ी, जो इन्होंने मदरसों के ऊपर बुलडोज़ करना शुरू कर दिया। बुलडोज़र नहीं चला रहे, लेकिन मदरसों की शिक्षा को बुलडोज़ करना शुरू कर दिया है। इसी के साथ हम आपसे लेते हैं विदा। अगले अंक में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त।